हाई अबरिवन में मानी स्वागत है आपर टेस्टी टेबल में और आज हम अपने किचन में बनाएंगे तंदूरी चिकन वो भी बिना ओवन के बनाएंगे तो स्टार्ट करते है रेसिपी फर्स्ट मेरिनेशन तयार करना है हमने तो तीन से चार लेक पिस ले लिये हैं मैंने लिये हैं और एक चमच मेंने लिया है जिंजर गाली हरी मिर्ची का पेस्ट एक चमच लिया है लैमन जूस स्वादनुसान नमक और इस पर अच्छे से अच्छे से इसको फिल कर देना और एक घंटे के लिए रेस्ट पर रख देना है तो हमारा जो मैरिनेशन ने वो कम्प् और गर्म मसाला लिया है ङाँ फ्लायेर तंदूरी मसाला बनी हैख़ाँ जो फस्ट मेरिनेशन हमारे चिकन लेख्या की में सब्सक्राइब में रहे हूं इसमें डीप कर दीजिए और अच्छे सी कोटिंग कर दीजिए बढ़िया सी अच्छे से इसके कट्स में फील कर दीजिए पूरा मसाला और इस तरह से पूरा मसाला आप अच्छे से बना लीजिए ऐसे कोटिंग करके इसको पूरा तीन घंटे हमने रखना है फिर से तो और इ तो यह हमारे तीन घंटे हो गए हैं अभी फिर से हम एक बारी इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे इसके मसाले थोड़ा साच्छे से कर लेंगे अगें मिक्स करना है तो मिक्स अच्छे से हो जाएगा तो बस एक कोई भी नॉस्टिकी पैन ले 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 लिजिए तावा ले ले अपना वेजिटीबल ऑईल डाली है और थोड़ा सा बटर डाली है बहुत जादा डालने की ज़रूती है और अपने कोटिंग हुए चिकन लैक पीस इस पर मैंने रख दिया है और इसको सिक ने देना है तो वन साइड हमने से सिक जाएगा यह देखिए तो इस तरफ से सिक जाए तो ऐसे जुगार जमा करके तंदूरी चिकन भी घर में हम बना सकते हैं जरूर नहीं क्या कि पस तंदूर हो ओवन हो तो बस इस तरह से बनाएंगे और इसका वैसा ही टेस्ट आया था सब ने खाके बताया था बिलकुल बढ़िया वाला टेस्ट आया था तो आप बि इस तरह से तो यह अच्छे से फ्राय हो रहा है थोड़ा सा मुझे और फ्राय करना थोड़ा सा में डाग करूंगी यह इतना तो फ्राय हो गया और पग भी गया अंदर से बट मुझे थोड़ा सा और फ्राय करना है तक कि थोड़ा से इन लोग को डाग चाहिए कलर जिनको खाना है तो वह तो हमारा अल्मोस्ट कंप्लीट हो गया है इस तरह से फ्राइ कर लिए इतना डाग चाहिए था और गैस मैंने बंद कर दिया है अब इसकी प्लेटिंग की जाएगी तो प्लेटिंग करने के लिए चलते हैं तो अब आप आप आपको तेस्टी सा लग रहा है पे मिलते, बाँ बाई, टेकेर